हेलो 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 हेलो, कैसे हो बच्चों? बहुत अच्छे बहुत अच्छे। हाँ बच्चों कैसे हो आप? हाँ बच्चों मैं तो बड़े हूँ, आप बताओ आप कैसे हो? सब बढ़िया बैठो। <laughs> बैठो मतलब सब कुछ है बेटा, आप बताओ आप भी ठीक हो? हाँ बच्चों मैं भी ठीक हूँ यार, आप ठीक हो तो मैं भी ठीक। तो बच्चों हम क्या पढ़ रहे थे नेक्स्ट टॉपिक में बच्चों? लास्ट टॉपिक में मैंने आपको बताया था मोलर द्रव्यमान। और मोलर द्रव्यमान क्या होता है बच्चों? एक मोल एटम के वेट को हम क्या बोलते हैं बच्चों? मोलर द्रव्यमान बोलते हैं। और एक एटम का वेट जैसे बच्चों मैंने बता आपको ये ले लिया पोटेशियम, पोटेशियम का एक एटम कितना होता है बच्चों? ये होता है 1980, या ये होता है बच्चों। तो इसके एक एटम का वेट होता है बच्चों 39 यू. लेकिन बच्चों अगर मैं यहीं पर एक मो एक मोल एटम ले लूँ, एक मोल मतलब एन एटम, एन एटम ले लूँ तो कितना हो जाएगा बच्चों? फिर हो जाएगा थर्टीन, थर्टी नाइन ग्राम हो जाएगा बच्चों। ये कैसे आता है वो मैंने आपको बता दिया था, इससे पहले वाला लेक्चर बच्चों अच्छे से देख लेना। तो अगर एक मोल का एटम पूछा तो 39 ग्राम, और अगर एक एटम का पूछा 39 यू आएगा, ठीक है बच्चों। तो बच्चों अब मैं इससे नेक्स्ट टॉपिक मतलब इस पर आधारित ही बच्चों क्वेश्चन कराऊंगा। देखो बच्चों सबसे पहले आप पे मतलब क्वेश्चन कैसे आते हैं कैसे नहीं मैं देख लो भाई, क्योंकि भाई मतलब अपर लेवल तो हम पढ़ ही रहे भाई, तो उसके अनुसार ही बच्चों। अब देखो बच्चों जैसे मैंने तुम्हें क्वेश्चन दे दिया भाई ये कि फोर, फोर्टी सिक्स ग्राम क्या लूँ भाई इसमें फोर्टी सिक्स, हाँ एन टू मतलब नाइट्रोजन है तो नाइट्रोजन गैस ले लियो भाई, नाइट्रोजन गैस है तो इसमें लिखो भाई क्वेश्चन लिखो, इसमें परमाणु, इसमें परमाणु, परमाणुओं की संख्या ज्ञात कीजिए, की संख्या ज्ञात कीजिए। तो बच्चों ये आपके पास क्वेश्चन, मैंने आपको बताया था कैसे निकलते हैं परमाणु की संख्या। भाई जो तुम्हें सैंपल का वेट दे रखा है भाई, सबसे पहले भाई अणु है एन टू तो एक प्रकार का अणु है, तो अणु एक, अणु की संख्या, अणु की संख्या ऐसे करना भाई बच्चों आप सभी को। तो बच्चों आपको, आपके, आपको क्या दे रखा है उसने, 46 ग्राम नाइट्रोजन दे रखा है भाई, नाइट्रोजन गैस दे रखी है 46 ग्राम। और बच्चों आपको पता एक नाइट्रोजन गैस का भाई एक अगर नाइट्रोजन है तो उसका मास कितना आता है, फोर्टीन, फोर्टीन यू होता है, फोर्टीन यू ध्यान रखियो, एक एटम का नहीं पूछे, वो एक एटम का फोर्टीन यू होता है और एक मोल का होता है 14 ग्राम। समझ में आ रहा बच्चों आप सभी के। लेकिन बच्चों एन टू है तो चौदह दूनी कितना हो जाएगा अट्ठाईस यू, तो अट्ठाईस से डिवाइड कर दो भाई इसे, भाई यहाँ छप्पन ले लो यार, फिर कट भी जाएगा ये, छप्पन ले लो बच्चों ये, ठीक है बच्चों। तो 48 वो 28 यू से डिवाइड कर दिया बच्चों। तो आप सभी को पता भाई काट फीट के ग्राम, इसे मैं अगर ग्रा-, ग्राम में चेंज करूंगा तो ग्राम में मैंने आपको चेंज करना बताया था भाई, ये कितना आ जाएगा one point six six into ten की पावर माइनस ट्वेंटी फोर ग्राम आ जाएगा। ग्राम से ग्राम कैंसिल, ये दो बार कैंसिल। और जब बच्चों जब हम इसको वन मान लो इसके बट्टे में इसे काटते हैं तो कितना आता है टू एन ए आता है बच्चों, कितना आता है टू एन ए। तो इसमें बच्चों कितने एटम मतलब कितने मोलिक्यूल है टू एन ए। लेकिन हमें क्या चाहिए, परमाणु चाहिए, परमाणु की संख्या कितने परमाणु है बच्चों इसमें एन टू में, भाई दो परमाणु एन टू दो है नहीं, तो दो से multiply two into two N A, तो कितने परमाणु आ जाएंगे बच्चों फोर एन ए आ जाएंगे। कितने आ जाएंगे बच्चों फोर एन ए, ठीक है बच्चों। लेकिन बच्चों आपको मैं अब इसमें थोड़ा एक सिंपल सा समझा दूं, पहले एक बार इसमें बच्चों आप अगर मैं आपको मोल निकालने सिखाऊं कि कितने मोल है एन टू गैस के बीच में, बच्चों देखो सिंपल कुछ नहीं करना। अगर हमें एटम की संख्या चाहिए भाई कितने परमाणु है कितने अणु है, तो उसके एक एटम से एक मोलिक्यूल से डिवाइड कर दो। लेकिन अगर बच्चों तुम्हारे से मोल पूछ ले, यहीं पर मोल पूछ रखा है मोल, तो मोल बराबर क्या होगा, मोल जो दिया गया वेट, दिया गया द्रव्यमान, दिया गया द्रव्यमान बटे आ जाएगा बच्चों मोलर द्रव्यमान, मोलर द्रव्यमान। और मोलर द्रव्यमान क्या होता है बच्चों, एक मोल का द्रव्यमान, कि कोई भी एक मोल अणु ले लो, एक मोल एटम ले लो, उसके द्रव्यमान से डिवाइड कर दो, मोल का फॉर्मूला होता है बच्चों। इसको रिप्रेजेंट करते हैं हम एन से, इसको रिप्रेजेंट करते हैं स्मॉल डब्ल्यू से, इसको एम ए से। जो एटॉमिक मतलब दिया गया द्रव्यमान, ये मोलर मास मतलब जो उसने मास तुम्हारा तुम्हें पता ही होता है। जैसे एन टू का मोलर मास कितना भाई 28 हो, लेकिन मोलर मास पूछा तो 28 ग्राम हो जाएगा। तो अगर इसमें बच्चों आपसे मोल पूछ लिए, क्या पूछ लिए, मोल पूछे, तो वेट कितना दे रखा उसने 56 ग्राम दे रखा। लेकिन अगर बच्चों में मोल चाहिए, क्या चाहिए बच्चों, मोल चाहिए, बताओ बेटा क्या चाहिए, मोल चाहिए। तो तुम्हें क्या करना है, अब इसका कितना है 28 यू होता है, लेकिन वो बच्चों एक अणु का वेट होता है, कितने का बच्चों, एक अणु का वेट। अगर मैं आपसे एक मोल अणु का वेट पूछ लूं तो कितना आ जाएगा वो 28 ग्राम हो जाएगा। कितना आ जाएगा बच्चों 28 ग्राम। तो ग्राम से ग्राम कैंसिल, तो कितना है दो मोल आ जाएंगे। कितने आ जाएंगे बच्चों, एन टू के दो मोल आ जाएंगे। ऐसे भी तुम कर सकते हो भाई, एन टू के दो मोल आ गए। और मैंने आपको बताया था एक मोल तो एक एन ए, दो मोल तो दो एन ए। अगर हमें अ-, परमाणु चाहिए, अब किसके चाहिए परमाणु, मतलब अगर अणु चाहिए हमें, क्या चाहिए बच्चों, अणु, अणु यहाँ से भी निकाल दो, ये तो हमने निकाल भाई हमें ये बस का पता ही निकालने का तरीका। लेकिन बच्चों अगर हमें अणु चाहिए तो एक मोल तो एक एन ए, दो मोल तो दो एन ए, इतने अणु आ गए। और हमें चाहिए परमाणु किसके, एन टू के भाई, तो कितने हो जाएंगे भाई दो एन टू के परमाणु तो दो सौ मल्टीप्लाई तो कितना चार एन ए। देखो यहाँ से भी यही आ रहा। लेकिन बच्चों आपको यार लग रहा हो कि ये बहुत ज़्यादा ईजी है भाई, ये एक दो और क्वेश्चन दिखाऊंगा करके फिर आपको अच्छा महसूस होगा। ठीक है बच्चों, समझ में आया आप सभी के? उतारो इसको। जैसे भाई बच्चों आप सभी के पास क्वेश्चन है वन, ये चलो इजी से ले लूँ, two hundred gram C A C O three है तो अणु, अणु मतलब यौगिक, कितने अणु है कितने नहीं, अणु व मोल ज्ञात कीजिए, अणु व परमाणु, परमाणु ज्ञात कीजिए, ज्ञात कीजिए। देखो बच्चों अब मैंने आपको सिंपली समझा रखा भाई। देखो बच्चों अगर उसने आपको वेट दे रखा, कितना वेट दिया सबसे पहले तो आप मुझे ये बताओ, बताओ भाई बच्चों 200 ग्राम वेट दिया तो मुझे कितने अणु भाई सी ए सी ओ थ्री के, सी ए सी ओ थ्री के अणु, सी ए सी ओ थ्री के अणु कितने होंगे बस बच्चों इसमें देख लो भाई। इसने कितना दे रखा तुम्हें बच्चों, 200 ग्राम का वेट दे रखा, कितना दिया बच्चों, 200 ग्राम का वेट दे दिया। तो आपको जो 200 ग्राम का वेट है उसके C A C O, C O three के एक अणु से वेट के एक अणु वेट से डिवाइड कर दो। 200 ग्राम दे रखा भाई उसने 200 ग्राम, और सी ए सी ओ थ्री का भाई कैल्शियम है सी ए सी ओ थ्री, इसका एक अणु का वेट कितना होता है बच्चों, भाई कैल्शियम कितना होता है 40, प्लस कार्बन कितना होता है बच्चों 12, और ऑक्सीजन का 16 होता है, लेकिन ये कितने है 4 है, तो 16 चौका चौसठ, तो ये कितना आ जाएगा बच्चों 16 चौका चौसठ और 12, चौसठ और 12 कितने होता है बच्चों, तीन है बच्चों, <laughs> चार नहीं यार, सोलह तीन अड़तालीस बारह साठ, और ये हो जाएगा बच्चों 100, कितना हो जाएगा बच्चों 100 आ जाएगा, 100 यू आएगा एक अणु का वेट, कितना आ जाएगा बच्चों 100 यू, तो 100 यू आ गया भाई। जब तो तुम इसे काट फीटते हो तो कितना आ जाएगा भाई, ये 200 कट जाएगा, ग्राम को इसे ग्राम में जाएगा तो टू एन ए आ जाएगा बच्चों, कितना आ जाएगा टू एन ए। तो ये कितने आ गए बच्चों, इतने अणु आ गए टू एन ए, कितने आ गए बच्चों, इतने अणु आ गए ये। अगर मुझे क्या चाहिए भाई, परमाणु चाहिए, परमाणु की संख्या किसमें बच्चों? सी ए सी ओ थ्री में। ये पता होना चाहिए परमाणु कितने हो गए अब। अब भाई इसमें परमाणु कितने हैं? परमाणु देखो बच्चों, परमाणु तुम्हारे पास कितने हैं बच्चों भाई? ये परमाणु की संख्या इसमें कितने हैं भाई? कैल्शियम का एक, कार्बन का एक, दो हो गए, तीन ऑक्सीजन तो पा, पाँच हो गए, पाँच इंटू टू एन ए, तो कितना आ जाएगा बच्चों? परमाणु आ गए बच्चों दस एन ए। कितना आ गया बच्चों? दस एन ए। तो इस प्रकार आप निकाल सकते हो भाई, ये एक मेथड हो गया। दूसरा मेथड भाई, मेथड, दूसरा मेथड कैसा होगा बच्चों? आपको उसने क्या दे रखा है, कितना वेट दे रखा भाई? 200 ग्राम दे रखा। तो यहाँ से सबसे पहला भाई मोल निकाल लो, 200 ग्राम वेट दे रखा। दूसरा क्या करना बच्चों, आपको अब का एक अणु के वेट से डिवाइड नहीं करना, एक मोलर वेट से डिवाइड कर दो। एक मोलर मतलब जहाँ 100 यू है वहाँ 100 ग्राम रख दो। अब कितना आ जाएगा बच्चों? 100 ग्राम। ग्राम से ग्राम कैंसिल, तो कितना आ जाएगा बच्चों? दो आ जाएगा, दो मोल। कितना आ जाएगा बच्चों? दो मोल। और मैंने आप सभी को बता रखा, अगर एक मोल भाई, अगर एक मोल तो वन एन ए, दो मोल तो दो एन ए, तो कितने मोल आ रहे बच्चों? दो। तो कितने अणु आ जाएँगे भैया? अणु की संख्या भाई एक मोल तो एक एन ए, दो मोल तो दो एन ए, तो टू एन ए आ जाएँगे भाई। अब तुम देखो बच्चों, यहाँ से भी टू एन ए आ रहा है, यहाँ से भी टू एन ए आ रहा, लेकिन अब तुम्हें ये वाला इजी लग रहा होगा भाई, भाई मुझे भी इजी लग रहा है, है इजी जब भाई ऐसे तुम्हें 200 ग्राम को एक मोलर द्रव्यमान से वेट के डिवाइड कर दो, क्या एक अणु से ना बस एक मोल, वो कितना होता है? सौ यू हो जाएगा। जहाँ यू आ रहा है बच्चों वहाँ ग्राम लगा दो बस, तो इससे कैंसिल होगा। अब कितने आ गए बच्चों? दो एन ए अणु आ गए। परमाणु निकाल लो, परमाणु की, परमाणु की संख्या, परमाणु की संख्या कितने आ जाएगी भाई? भाई टू एन ए है तो परमाणु कितने इसमें? पांच है, तो पांच से मल्टीप्लाई टू एन ए, तो कितना आ जाएगा बच्चों? ये आ जाएगा दस एन ए। कितना आ जाएगा बच्चों? दस एन ए आ गए, इतने परमाणु आ गए भाई, बिल्कुल सही बात है। अब तुम देखो बच्चों, इससे ये वाला इजी लग रहा होगा तुम्हें मेथड, ये वाला हार्ड लग रहा होगा, तो ये वाला प्रीफर मान लो भाई, जो तुम्हें समझ में आ रहा हो वो समझो ना यार, जो तुम्हें अच्छा लग रहा हो उससे निकालो, ठीक है बच्चों, करो। चलो भाई आगे ध्यान दो। अब देखो बच्चों आगे समझो, अगर बच्चों मैं आप सभी को एक क्वेश्चन ऐसा दूं, 100 ग्राम व दस lakh U C O C O three है तो अणु व परमाणु की संख्या ज्ञात कीजिए, ज्ञात कीजिए। देखो बच्चों अब ध्यान से समझो, उसने क्या दिया आपको, क्या दिया सौ ग्राम सी ओ सी थ्री और एक दूसरे सैंपल दिया भाई, एक में दे दिया तुम्हें सौ ग्राम दे दिया। बच्चों यहाँ ध्यान दो, सौ ग्राम सी ए सी ओ थ्री दे दिया भाई उसने, इतना सौ ग्राम पड़ा भाई तुम्हारे पास। दूसरा सैंपल क्या दिया बच्चों, इस साइड को यही समझा दूं, इस साइड को दिया कितना, इकाई दहाई दहाई सैकड़ा हजार दस हजार लाख, इतना lakh U C S O three दे दिया भाई। तो आप सभी से क्या पूछ रहा बच्चों, उसमें अणुओं की और परमाणु की संख्या बताओ, इसमें बतानी अणुओं की संख्या और इसमें बतानी परमाणु की संख्या। भाई इसमें अणुओं की संख्या बताओ, इसमें परमाणु की संख्या बताओ, ये तो पूछा बच्चों उसने, तो करो। तो आपको क्या भाई एक मोल, एक मोलर द्रव्यमान से वेट से ऐसे निकाल लो, जो उनसे तुम्हारी समझ में आ रहा हो भाई। तो इसमें निकाला भाई अणुओं की संख्या सी ए सी ओ थ्री के अणु, समझ लो भाई। तो वेट कितना दिया बच्चों, सौ ग्राम। और आप सभी को पता है सी ए सी ओ थ्री का वेट कितना होता है भाई, एक अणु का वेट होता है सौ यू, लेकिन अगर एक मोल से एक मोल, एक मोल अणु से एक मोल अणु के वेट से डिवाइड करो तो कितना आ जाएगा बच्चों, सौ ग्राम ही आ जाएगा। तो ये कितना आ जाएगा बच्चों, एक मोल आ जाएगा। कितना आ जाएगा, एक मोल। भाई पहला मोल निकाल लो इससे, हाँ मोल निकालो ना मोल, तो पहला मोल निकाल लिया भाई हमने, तो मोल कितना है बच्चों, एक मोल आ गए। और अगर एक मोल तो एक अन्य, तो अणु कितना आ जाएगा बच्चों, अणु की संख्या कि, किसके, सी ओ सी थ्री, तो कितना बच्चों, एक मोल तो एक अन्य और दो मोल तो दो अन्य, तो एक अन्य एक अन्य आ जाएगा। और परमाणु निकाल लूं बच्चों अगर मैं, तो परमाणु कितना आ जाएगा भाई, पांच है ना उसमें, तो पांच से मल्टीप्लाई तो पांच अन्य आ जाएगा परमाणु। ऐसे बच्चों ये करो, तो अगर सबसे पहले इसमें भाई मोल निकालो, मोल निकाला मैंने एक हजार, वो दस लाख इकाई दहाई सैकड़ा हजार दस हजार लाख, एक लाख यू है भाई तुम्हारे पास। तो अगर तुम एक मोल, एक मोल अनुसार डिवाइड करो तो कितना आ जाए बच्चों, सौ यू, सौ ग्राम आएगा। अब तुम देखो बच्चों, तुम यहाँ पर फंस जाओगे तो कितना है यू को ग्राम, भाई यू ग्राम इस प्रकार। तो यहाँ से तुम मोल निकालो भाई, तुम चेंज तो कर दोगे यहाँ पर, देखो कैसे कैसे, ये लिखो ऊपर, इसे ग्राम में चेंज करो वन पॉइंट सिक्स सिक्स। भाई जो, जो बच्चा पढ़ रहा है उसको बस कर देगा वो यहाँ से तो घूम जाए, लेकिन टाइम ज्यादा लग जाएगा। वन पॉइंट सिक्स इंटू टेन की पावर ट्वेंटी फोर ग्राम आ जाएगा। ये कितना है बच्चों, सौ ग्राम। ग्राम से ग्राम कैंसिल, दो जीरो से दो जीरो, कितने का है बच्चे, एक हजार, ये आ जाएगा एक हजार।
एक हजार one point six six into ten की पावर माइनस ट्वेंटी फोर इतने मोल आ गए भाई। ये क्या आ गए बच्चों, इतने मोल आ गए। समझ में आ रहा बच्चों आप सभी के? जब ये इतने मोल आ गए तो मुझे क्या चाहिए अब, पर अणु चाहिए। और अणु निकालने भाई मैंने कहा एक मोल तो एक एन ए, दो मोल तो दो एन ए, और इतने मोल तो इतने एन ए से मल्टीप्लाई कर दो, तो मुझे चाहिए भाई अणु। अभी देखो बच्चों कितना लेंथी होता है यार, कितना बड़ा हो रहा है यहाँ सर, दूसरे वाला इससे ही करूंगा मैं, तो कितना आ जाएगा बच्चों, एक हज़ार into one point six six into ten की power minus twenty four mole आ गए। तो इतने एन ए से मल्टीप्लाई, एन ए की वैल्यू कितने, six point zero two two into ten की पावर ट्वेंटी थ्री। तो बच्चों ये तुम्हें पता इसकी और इसकी मल्टीप्लाई जब मैं करता हूँ कितना आता है एक, तो कितना आ जाएंगे एक हजार अणु आ जाएंगे। कितना आ जाएंगे बच्चों, एक हजार अणु। मुझे चाहिए परमाणु, तो परमाणु कैसे निकलते हैं बच्चों, नजर तो आ रहा होगा यार। हम्म। तो परमाणु कैसे निकलते हैं भाई, कितने हैं बच्चों हैं, सी एस यू थ्री पांच है तो पांच से मल्टीप्लाई कितने, पांच हजार परमाणु आ जाएंगे परमाणु। तो इतने परमाणु आ गए। तो बच्चों अब तुम देखो, अगर मैंने, मैंने अगर यू में वेट दे रखा है, अगर भाई यू में वेट दे रखा तो ग्राम से डिवाइड कर दो, ज्यादा लेंथी हो रही है। अगर मैं भाई यू में वेट दे रखा उसने, अब क्या यू में वेट दे दिया भाई उसने, क्या में वेट दे दिया बच्चों, यू में। तो अगर मैं इससे डायरेक्ट ही भाई मोल ना निकालते हो, डायरेक्ट ही परमाणु संख्या निकालू, अणुओं की संख्या लें, तो डायरेक्ट अणुओं की संख्या कैसे निकलती है, अणुओं की संख्या, अणुओं की संख्या कितने भाई, कितने दे रखा, एक लाख यू दे रखा। और तुम्हें पता एक अणु का वेट कितना होता है, सौ यू होता है। कितना होता है पता है, सौ यू, सौ यू। तो यू से you cancel, कितना आ जाएगा बच्चों, एक हजार अणु आ जाएंगे। यही तो आ रहा देखो, एक हजार अणु ही नहीं आता। तो अगर यहाँ से मोल निकालूंगा तो मैं, अगर देखो बच्चों तुम्हें समझना कैसे है, समझ कैसे होनी चाहिए तुम्हारे अंदर। अगर वेट you में दे रखा तो एक मोल अणु से वेट से डिवाइड नहीं करना, ग्राम वाले से डिवाइड करना, मतलब एक मोल नहीं लेना। फिर तुम्हें क्या लेना, एक अणु का वेट लेना है। एक अणु का वेट क्या होता है, सौ यू होगा, ना कि ग्राम। तो अगर मैं उसका करूँ तो अणु की संख्या आसानी से निकल गई। लेकिन बच्चों अगर तुम्हें ग्राम में वेट दे रखा है, अणु पूछ, परमाणु पूछ ले कितने परमाणु है कितने अणु है, तो तुम्हें क्या करना, फिर एक मोल, एक मोल अणु से वेट के डिवाइड से डिवाइड कर दो भाई। एक मोल, एक मोल वेट कितना हो जाएगा सी ओ सी थ्री का, सौ ग्राम हो जाएगा, सौ ग्राम से। लेकिन समझना कैसा, अगर ग्राम में दे रखा तो ग्राम वाले से डिवाइड करो, अगर यू में दे रखा तो फिर यू वाले से डिवाइड करो। देखो सिंपल हो गया वहाँ, यहाँ देखो कितना लंबा हो रहा था, कितनी लेंथ हो रहा था। करने को यहाँ से भी कर सकते लेकिन लेंथ हो जाएगा। परमाणु की संख्या, परमाणु की संख्या कितना हो जाएगा बच्चों, संख्या कितनी हो उसमें पांच है तो पांच से मल्टीप्लाई करो कितना आ जाएगा, पांच हजार परमाणु हो जाएंगे। ये क्वेश्चन ये देखो कितना इजी होगा, दो लाइन में ये वाला देखो कितना लाइन दी होगा। तो आपको समझना है, अगर आपको सैंपल का वेट ग्राम में दे रखा है तो ग्राम में दे रखा है तो मोल से डिवाइड करो एटम निकाल लो या मॉलिक्यूल निकाल लो। भाई तुम्हें सैंपल का वेट ग्राम में दे दिया तो उसकी जो मोल है, मोल का एटम ग्राम में लेना बस तुम्हें, समझ मारा, तो उस ग्राम से वेट से डिवाइड कर कर निकाल सकते हो भाई तुम। अगर बच्चों तुम्हें सैंपल का वेट यू में दे रखा, यूनिफाइड में दे रखा, तो यूनिफाइड से तुम सीधा एक ही एक अणु या एक मॉलिक्यूल से एक मॉलिक्यूल के वेट से डिवाइड कर दो, बस तुम्हारा सिंपल हो जाएगा। समझ में बच्चों आप सभी का बता रहा हूँ। तो इस प्रकार बच्चों क्वेश्चन करने होते हैं हमें। भाई जैसे मैं और एक दो क्वेश्चन ले लूं, फिर इससे नेक्स्ट टॉपिक पढ़ाऊंगा भाई बच्चों मैं आपको। जैसे भाई मैं एच टू ले रहा, एटीन ग्राम वे एटीन यू ले लिया भाई। देखो बच्चों अट्ठारह ग्राम मास ले लिया और अट्ठारह यू मास ले लिया भाई। अभी तो ग्राम को मतलब वेट को मापने की इकाई है, लेकिन एटम के क्यों छोटी इकाई है, एच टू ओ है तो, तो अणु व परमाणु ज्ञात कीजिए, परमाणु ज्ञात कीजिए भाई। वही अट्ठारह ग्राम दे दिया बच्चों आप सभी को उसने, ये दे दिया भाई बच्चों आपको अट्ठारह ग्राम, क्या एच टू ओ, ये दूसरा दे दिया अट्ठारह यू, क्या वो, वो भी वो एच टू ओ। सिंपल है बच्चों। अगर आपको सिंपल निकालना तो भाई यहाँ से सीधे मोल निकाल लो। मोल कैसे निकलेंगे भाई, वेट कितना दे रखा अट्ठारह ग्राम, और जल का कितना होता है एच टू ओ का कितना है बच्चों, इसका दो हो जाएगा भाई, दो है ना, एक, एक था लेकिन दो है दो सौ इसका सोलह, तो कितना आ जाएगा बच्चों अट्ठारह। अगर एक मोल अणु से वेट के डिवाइड कर रहे हैं तो अट्ठारह ग्राम से डिवाइड कर दो, अठारह ग्राम, तो ये कितना आ जाएगा बच्चों एक मोल आ जाएगा। कितना आ जाएगा एक मोल। और मैंने आपको बता अगर एक मोल तो एक अन्य और दो मोल तो दो अन्य, तो कितने अन्य आ जाएंगे एक अन्य आ जाएगा। अन्य क्या एच टू ओ के अणु कितने आ गए वन एन वन एन का मतलब six point zero two two into ten की पावर ट्वेंटी थ्री अणु आ गए ये अणु, अणु आ गए। ठीक है बच्चों। और दूसरा बच्चों क्या है, दूसरा क्या है, इसमें क्या निकालने परमाणु, परमाणु कितने इसमें तीन है तो तीन से मल्टीप्लाई कर दो कितना आएगा तीन एन आ जाएगा परमाणु।
सही वहां बच्चों आप सभी के। अब बच्चों इसका देखो भाई, अगर तुम्हें वेट यू में दे रखा सीधा तो तुम सीधा ही क्या निकाल लो बच्चों, अणु निकाल लो सीधे ही। तो अणु यहाँ मोल निकालने कोई भी जरूरत नहीं है, मोल निकालने कोई जरूरत नहीं। अगर ग्राम में वेट दे रखा तो मोल निकाल लो, और अगर ग्राम में वेट नहीं रखा तो सीधे अणु निकाल लो। कितने अणु है बच्चों तुम्हारे पास? अट्ठारह। तो कितने से अट्ठारह यू से डिवाइड करना, नहीं कि अट्ठारह ग्राम से, अट्ठारह ग्राम से करो तो तुम फंसते चले जाओगे। तो कितना आ गया बच्चों, एक आया गया, और ये क्या आ गया, एक अणु आ गया। कितना आ गया, एक अणु सीधा। तो यहाँ बच्चों आप सभी के पास। और कितने परमाणु है, परमाणु पूछ ले अगर परमाणु, तो परमाणु कितने हैं बच्चों उसमें तीन, तो तीन से मल्टीप्लाई तो तीन परमाणु आ जाएंगे। इस प्रकार भी हो जाएगा क्वेश्चन। समझ में आप सभी के कोई डाउट तो नहीं है? तो इस प्रकार बच्चों आप सभी क्वेश्चन कर सकते हो। अब बच्चों थोड़ा सा समझो भाई, और यहाँ पर भाई मैंने दे दिया अठारह, छत्तीस ग्राम दे दिया भाई, छत्तीस ग्राम एच टू ओ है, तो मोल ज्ञात कीजिए। तुम्हारे सब क्या पूछ रहा है भाई, मोल ज्ञात कीजिए, मोल ज्ञात कीजिए। तो कितना दे रखा बच्चों, तो मैंने आप सभी को बताया मोल बराबर क्या होता है, द्रव्यमान जो उसने दे रखा भाई, कितना दे रखा, छत्तीस ग्राम बटे मोलर द्रव्यमान। मोलर द्रव्यमान का पता पता है, एक मोल का द्रव्यमान लेना जल के, तो कितना दे रखा बच्चों आपको, छत्तीस ग्राम दे रखा। और एच टू का कितना आता है मोलर द्रव्यमान, एक हाइड्रोजन का कितना आता है एच टू, एक हाइड्रोजन कितना आता है एक, लेकिन दो है, दो सौ मल्टीप्लाई प्लस अट्ठारह और सोलह, तो कितना आ जाएगा, अट्ठारह आ जाएगा। लेकिन अगर एक मोल का कहा तो एक मोल का मतलब अट्ठारह ग्राम से डिवाइड करना, तो अट्ठारह ग्राम से करेंगे कितना आ जाएगा बच्चों, तो मोल कितना आ जाएगा भाई, मोल, मोल आ गए दो मोल, तो दो मोल आ गए। और बच्चों अगर आप सभी से इसी अणु पूछ ले कितने अणु है, बताया तो भाई सिंपल, एक मोल तो एक अणु, दो मोल तो दो अणु, लेकिन कब आ रहा कैसे, मल्टीप्लाई करके, तो कितने आ जाएंगे, दो अणु आ जाएंगे, दो एन ए अणु, इतने अणु आ जाएंगे। परमाणु क्या, तो परमाणु कितने, तीन है, तो इनसे मल्टीप्लाई कर दो इसमें, तीन दूनी छह हो जाएगा। तो इस प्रकार आप सभी निकाल सकते हो। क्लियर हुआ बच्चों? तो बच्चों हमारे पास फॉर्मूला क्या हो गया, ये एन ए कब आया, मोलो मल्टीप्लाई करने से, मोलो मल्टीप्लाई करने से ही तो आ भाई, सही मारा बच्चों आप सभी के। तो अगर बच्चों आपको मोल निकाल लिया, मोल का मतलब मोल, मोल निकाल ले तो फॉर्मूला क्या होगा, द्रव्यमान बटे मोलर द्रव्यमान, मोलर द्रव्यमान। दूसरा क्या हो जाएगा भाई फॉर्मूला, अगर तुम्हें मोल चाहिए, मोल अगर तुम्हें चाहिए भाई तो परमाणु या अणु की संख्या बटे मोलर द्रव्यमान, इससे भी तुम निकाल सकते हो बच्चों। क्लियर हुआ आप सभी का? कोई डाउट तो नहीं बच्चों आप सभी को? या अवोगाद्रो नंबर से डिवाइड कर दो भाई, ठीक है। तो अगर बच्चों परमाणु या अणु की संख्या, अणु की संख्या चाहिए, की संख्या, तो तुम्हें किससे डिवाइड करना बच्चों? अवोगाद्रो नंबर से डिवाइड करना। किससे बच्चों? अवोगाद्रो, अव-, अवोगाद्रो, अवोगाद्रो नंबर, मतलब अवोगाद्रो संख्या। अवोगाद्रो संख्या कितनी होती है बच्चों? एन ए, एन ए से डिवाइड कर दियो भाई। तो अगर आपको द्रव्यमान दे रखा है बच्चों और मोल पूछ लिया, एन पूछ लिया, देखो भाई यहाँ ध्यान दो, ये नाइन्थ में पढ़ लो बच्चे हम। अगर तुम्हारे सब मोल पूछा, द्रव्यमान दे रखा, द्रव्यमान कितना भाई, मैंने मान लिया डब्लू है, मोल के मोलर द्रव्यमान मान लिया मैंने एम ए है, तो एक मोल का फॉर्मूला तो हो गया ये, एक मोल का फॉर्मूला हो गया ये। दूसरा अगर तुम्हें परमाणु या अणु की संख्या दे रखी है, परमाणु या अणु की संख्या दे दी, कुछ भी दे दिया, परमाणु अणु की संख्या पूछ ली, तो तुम्हें मैंने मान लिया भाई एन, एन, एन परमाणु या अणु है वे, तो बटे कि तुम्हें किससे करना, अवोगाद्रो नंबर से, अवोगाद्रो नंबर से। दूसरा फॉर्मूला ये हो जाएगा। तो हम अगर बच्चों अणु निकाल लेते हैं यहाँ से, एन की वैल्यू निकाली तो एन से मल्टीप्लाई करते भी तो आई निकल के, तो इस प्रकार बच्चों दो फॉर्मूले यहाँ से कंडक्ट हो जाते हैं। क्लियर हुआ बच्चों आपसे भी, कोई डाउट तो नहीं अब आपको? तो इस प्रकार हम क्वेश्चन कर सकते हैं। अब एक दो क्वेश्चन मैं करा दूं। अब भाई वो तुम्हें क्वेश्चन दे रहा है, क्वेश्चन दे दिया six point जीरो two two into ten की power twenty five H two O के अणु है, तो मोल ज्ञात कीजिए, मोल ज्ञात कीजिए। भाई इस आप इसमें क्या पूछ रहा बच्चों, आप सभी से मोल पूछ रहा। क्वेश्चन ये करो एक तो, दूसरा बच्चों दे दिया तुम्हें क्वेश्चन बारह जीरो point four four into ten की पावर ट्वेंटी एट सोडियम के परमाणु है, परमाणु है तो मोल ज्ञात कीजिए, मोल ज्ञात कीजिए। भाई इसमें आपसे मोल पूछ लिया भाई। क्वेश्चन नंबर एक और बना दे बच्चों मैंने आज। हम्म, चलो हाँ एक और बना दे। Twenty four gram, twenty six ले लो भाई, twenty six gram N two gas है, गैस है तो मोल ज्ञात कीजिए, मोल ज्ञात कीजिए। ये क्वेश्चन करने बच्चों आपसे, वो देखना बच्चों और एक आप पे करने की कोशिश करो भाई। देखो भाई बच्चों अब यहाँ पर ध्यान दो भाई, हमें क्या दे रखा बच्चों, अणु दे रखे उसने, कितने दे रखे आज, क्या दे रखे बच्चों, अणु। तो जब अणु दे देगा या परमाणु दे देगा तो फॉर्मूला क्या निकलेगा, मोल बराबर हो जाएगा बच्चों। फॉर्मूला अब फॉर्मूले से कर रहा भाई मैं, अब तक तो हमने बिना फॉर्मूले क्योंकि हमने अब तक मोल नहीं पढ़ा था। तो क्या होता है फॉर्मूला मोल निकालने का, मोल अणु या परमाणु बटे एन ए, पीछे करो अभी ये, तो इसमें संख्या रख दो भाई। तो मोल चाहिए भाई हमें, मोल परमाणु कितने दे रखे भाई, अणु या परमाणु दे रखे उसने, परमाणु अणु कितने दे, six point zero two two into ten की पावर ट्वेंटी फाइव। और तुम्हें पता बच्चों अवोगाद्रो नंबर कितना होता है, six point zero two two into ten की पावर ट्वेंटी थ्री होता है। ये इससे कैंसिल होगा बच्चों, तेईस है तो पच्चीस तक कितने बचेंगे, दो बचेंगे, तो कितने मोल आ जाएंगे बच्चों, दो मोल आ जाएंगे। कितने आ जाएंगे, दो मोल। ठीक है, क्लियर हो आप, आपका कोई डाउट तो नहीं? तो दो मोल आ जाएंगे बच्चों आप सभी के। लेकिन अब यहाँ से मोल पूछ रहा है एन ए के, तो मोल बराबर ये तो फॉर्मूला भाई एन, एन क्या है, अणु या परमाणु की संख्या। तो अब क्या दे रखे परमाणु, वहां पर क्या पहले क्या दे रखे था अणु, तो मोल चाहिए भाई मुझे, परमाणु दे रखे, परमाणु कितने दे, बारह point zero four four into ten की पावर ट्वेंटी एट दे रखे बच्चों। अवोगाद्रो नंबर कितना होता है, six point zero two two into ten की पावर ट्वेंटी थ्री। ये दो बार कट जाएगा भाई, दो आ गया, ये कितना आ जाएगा बच्चों, पाँच आ जाएगा, तो कितना आ जाएगा, पाँच गुना दो गुना दस की पावर पाँच, इतने मोल आ जाएंगे भाई, ये इतने मोल आ जाएंगे ये। क्लियर हुआ बच्चों आप सभी को? लेकिन बच्चों अब आपको क्या दे रखा है उसने, वेट दे रखा है। क्या दे रखा है, वेट। तो वेट से मोल निकालने के लिए वेट को एक मोलर वेट से डिवाइड कर लो, और एन टू गैस का मोलर वेट कितना होता है भाई, ए, एक एन का चौदह, दो का चौदह दूनी अट्ठाईस यू, लेकिन यू नहीं लेना, मोल निकालना तो ग्राम से वेट करो, अट्ठाईस ग्राम से वेट कर कितना आ जाएगा बच्चों, दो मोल, दो मोल आ जाएंगे। कितना आ जाएंगे, दो मोल। तो ऐसे आप मोल फाइंड कर सकते हो और मोल से पार्टिकल वार्टिकल जो भी आपको करने फाइंड कर सकते हो। समझ में आ बच्चों आप सभी के उतारो। अब एक क्वेश्चन और देख लो बस, और फिर मैं इससे नेक्स्ट टॉपिक पे स्विच कर जाऊंगा।
भाई उसने दे दिया one four six gram NO three है, मतलब नाइट्रेट आयन है बोलते हैं सब बच्चों, हम लिख लो इसको, नाइट्रेट आयन, आयन है। तो हमें क्या निकालना भाई, मोल निकाल दो भाई, मोल ज्ञात कीजिए, ज्ञात कीजिए, मोल ज्ञात कीजिए। ठीक है बच्चों, तो आप सभी से क्या पूछा बच्चा, मोल पूछा, तो मोल कैसे निकलते भाई, मोल वेट कितना दिया बच्चों, 146 ग्राम दे दिया, और एन ओ थ्री का वेट कितना आएगा भाई, नाइट्रोजन का 14 होता है, इसका ऑक्सीजन का 16 होता है, सोलह तीन अड़तालीस हो जाएगा, कितना आ जाएगा बारह, चार और एक पाँच और एक छः, बासठ आ जाएगा। तो जब तुम इस सब बासठ से डिवाइड करोगे कितना आ जाएगा बच्चों, कितनी बार कटेगा भाई, तो बासठ ग्राम मलू यू मलू ग्राम में, क्योंकि मोल निकाल रहा भाई, ग्राम से डिवाइड करो तो ग्राम से ग्राम कैंसिल हो कितना आ जाएगा बच्चों काट फीट के, डिवाइड कर दो भाई, यहाँ से भाग दे लो, one two six sixty two, two बार चल जाएगा भाई, फोर बारह, टू आ गए, ये भी टू, तो बाईस बजेगा, पॉइंट लगा उतार ली जीरो, फिर समथिंग में तीन बार चल चल जाएगा, हाँ तीन बार चल जाएगा, तो टू पॉइंट थ्री मोल आ गए, कितने आ गए, टू पॉइंट थ्री मोल आ गए फ्रैक्शन में आ गई वैल्यू, क्योंकि मोल बहुत बड़ी वैल्यू है इसलिए फ्रैक्शन में भी आ सकते हैं। लेकिन बच्चों अगर मैं आप सभी से यहीं पर एन ओ थ्री आयन पूछ लूँ, आयन की संख्या, एन ओ थ्री आयन की संख्या, भाई पीछे तो निकालने मैंने आप सभी को सिखा देता, इसको और इससे डिवाइड करके बस यार, और कुछ नहीं है भाई। तो आयन कैसे निकले भाई, अभी निकाला मोल बराबर क्या होता है एन बटे एन ए, तो मुझे ये चाहिए एन, मतलब ये तो हमें पता रहता है। तो मोल कितने दिया उसने भाई, मोल आ गए two point three N A, N upon मतलब आयन चाहिए भाई, आयन एन, एन की वैल्यू निकाल दे कितने एन ए, तो एन ए से मल्टीप्लाई कर दे कितना आ जाएगा भाई two point three N A. और पीछे भी मैंने आपको निकालने कैसे सिखाया था भाई, अगर मुझे एन ओ थ्री में सीधे आयन निकालने तो इसका वेट कितना दे रखा बच्चों, वन फोर्टी सिक्स ग्राम दे रखा, तो उसके एक अणु एक आयन के वेट से डिवाइड कर दो कितना आ जाएगा बच्चों, सिक्सटी टू आ रहा है, तो सिक्सटी टू आयन मतलब यू से डिवाइड करो कि, कितना आ जाएगा बच्चों, इसे ग्राम में चेंज किया वन फोर सिक्स ग्राम, इसको बच्चों मैंने ग्राम में चेंज किया one two into one point six six into ten के पावर कितना आ जाएगा बच्चों, माइनस ट्वेंटी फोर ग्राम आ जाएगा। ग्राम से ग्राम कैंसिल और उससे ऊपर ले जाएंगे कितना आ जाएगा, ये आ जाएगा टू पॉइंट थ्री और उससे ऊपर ले जाएंगे एन ए, तो यहाँ से भी तुम निकाल सकते हो।
ये देखो यहाँ से फॉर्मूले से भी आ रहा है और जो मैंने आपको पीछे तरीके से कहा उससे भी यही आ रहा है। बस आप पे निकालने आने चाहिए बच्चों अच्छे से। क्लियर हुआ आप तो आपका, तो कैसे भी क्वेश्चन बन जाओ मोल सोल के सब उड़ा दोगे, कुछ नहीं करना बस आपको, पीछे जो भी आपको सिखा वो कर लेना बस। और कोई डाउट हो तो पूछ लेना भाई। क्लियर हुआ उतारो। चलो भाई ठीक है बच्चों, अब तो कोई डाउट नहीं है अब आपको कहीं पर भी होना भी ना चाहिए भाई। तो बच्चों इस प्रकार आप आप सभी सारे क्वेश्चन कर सकते हो। अगली हेडिंग डाल लो बच्चों, अवोगाद्रो हाइपोथेसिस। अवोगाद्रो हेडिंग डालो बच्चों। क्या हो रहा है, ढीला क्यों हो रहा है भाई, एक मिनट रुको यार, इसमें चलो भाई Avogadro, Avogadro hypothesis, hypothesis, Avogadro hypothesis, hypothesis का मतलब अवोगाद्रो, बस यही लिख लो यार, अवोगाद्रो की संकल्पना, ये बस और कुछ नहीं है भाई। देखो बच्चों अवोगाद्रो एक ही सिर्फ नाम, नाम का <laughs> मतलब नाम में तुम्हें केमिस्ट्री नजर आ रही होगी बस, इसके और कुछ नहीं है इसमें केमिस्ट्री वाला शब्द, और इसमें अलग से कुछ नहीं है बच्चों। जो भी अब तक हम सिंपल जो भी पढ़ रहे हैं वही है बस, और कुछ नहीं है। अवोगाद्रो बस आपको इसमें नजर आ रहा है कि ये अवोगाद्रो बस नाम में है कि अवोगाद्रो, अवोगाद्रो कोई अलग सा साइंटिफिक नेम है, ऐसा कुछ नहीं है बच्चों। अब देखो इसका इजीलीएस्ट क्या होगा बच्चों, अवोगाद्रो ने क्या बता, अगर आपके पास दो गैसें हैं बच्चों ध्यान समझो, अगर अवोगाद्रो ने क्या बता, अगर आपके पास दो गैसें हैं भाई, मैंने मान लिया एक गैस ही है, ध्यान दो, एक दूसरी गैस ही है भाई, एक गैस ही हो रही है, एक गैस ही हो रही, अगर इसका वॉल्यूम और इसका वॉल्यूम सेम है, सेम टेम्परेचर और दाब पर, इसका भी सेम टेम्परेचर और दाब पर, तो इसके नंबर ऑफ मोल गैस के इस, इस वाली गैस के बराबर होंगे। बस ये बताओ और कुछ नहीं बताया, सिंपल से हम समझो भाई। अवोगाद्रो ने क्या बता भाई, उसमें नजर आ रहा आपको और कुछ नहीं है इसमें केमिस्ट्री वाला शब्द। अगर आपके पास दो गैसें हैं, एक गैस ये रही, एक गैस ये रही, अलग अलग गैस है भाई, एक गैस ये रही, एक गैस ये रही, एक गैस ये रही, एक गैस ये रही, तो अगर बच्चों में इसको सेम ताप, मतलब इसका भी टेम्परेचर और दाब समान कर दूं, इसका भी टेम्परेचर और दाब समान कर दूं, सही मारा बच्चों, तो इसमें नंबर ऑफ मोल और इसमें नंबर ऑफ मोल समान होंगे गैसों के। अब देखो पहले समझो अच्छे से फिर लिखना भाई। एक गैस ये रही तुम्हारे पास O2, एक गैस ये रही तुम्हारे पास N2, ठीक है बच्चों, सही मारा। मैंने कहा अगर इसका ताप समान कर दूं, मैं T कर दिया और प्रेशर कर दिया भाई वी, P, इसका भी टेम्परेचर समान कर दिया T, इसका भी P, मतलब T यहाँ अगर द-, दस डिग्री सेल्सियस तो यहाँ भी दस डिग्री सेल्सियस, यहाँ पर पचास बार दाब है, यहाँ भी पचास दाब, बार दाब ही है, तो इनका अगर टेम्परेचर और दाब समान कर दो और इनका वॉल्यूम समान हो, इसका वॉल्यूम समान, इसका वॉल्यूम समान, मतलब आयतन समान हो, अगर चार लीटर तो ये भी चार लीटर, तो इस O2 गैस और N2 गैस के जो मोल होंगे दोनों के समान होंगे। मैंने मान लिया इसके मोल N है और इसके मोल मैंने मान लिया भाई, हम्म, मैंने इसके मोल मान लिया भाई N है, इसके मोल मान लिया एन बी होगा, तो एन ए बराबर होगा एन बी के। क्लियर हुआ अब आप सभी के? ये बताओ अवोगाद्रो और कुछ नहीं बताया इसमें, पहले लिख लो फिर मैं आपको इससे भी डिटेल में कैसे होगा वो समझाऊंगा। चलो लिखो भाई, समान ताप व दाब पर यदि दो गैसों के गैसों के आयतन समान हो तो समान हो तो दोनों गैसों के के मोल समान होंगे, समान होंगे। ये है बस, और कुछ भी नहीं है भाई। ये आया अवोगाद्रो हाइपोथेसिस है भाई, इतना ही जस्ट। देखो बच्चों, आप सभी मतलब भाई पांचवें चैप्टर में पढ़ोगे, एक समीकरण होता है P V is equal to N R T. अगर एक गैस पे मैंने यह समीकरण लगाया, दूसरी पे भी लगा दी P V is equal to N R T, pressure समान कर दिया और वॉल्यूम भी समान कर दिया बच्चों। भाई ये तो कांस्टेंट होता है यार, टेम्परेचर भी समान कर दिया, प्रेशर भी समान कर दिया, वॉल्यूम भी समान कर दिया, और ये तो कांस्टेंट होता है, ये, ये तो कांस्टेंट ही, ये भी समान कर दो। एन इसे मान लिया मैंने एन बी, इसे मान लिया एन ए, तो बच्चों जो इसके मोल होंगे इस मोल के बराबर आएंगे, ठीक है। अब देखो कैसे भाई, गैसों के लिए अगर आइडियल गैस, आइडियल गैस देखो भाई, पहली बात तो विश्व में कोई भी आइडियल गैस होती नहीं, लेकिन हम मान लेते हैं कि हाँ ऐसी होती है गैस कुछ, बहुत ज़्यादा टेम्परेचर उन पर बढ़ा वो बाद में पढ़ेंगे भाई हम। तो इनके मोल फिर यह वाली गैस लगी तो इनके मोल क्या होंगे बच्चों, एक दूसरे के बराबर होंगे। समझ में अब देखो कैसे होंगे, अब यहाँ जाओ सारी। भाई मैंने मान लिया एक गैस यहाँ पर है, ए गैस है वो, क्या मान लिया, ए गैस, समझो भाई ध्यान से। ये दूसरी गैस मान लिया मैंने, इस वाली समीकरण से करेंगे अब हम P V equal to N R T में प्रूफ कराऊँ, एन आर टी देखो ठीक है भाई। तो एक गैस मान लिया मैंने, मान ली ए है, एक गैस मैंने मान ली बी है भाई, कौन सी मान ली बच्चों, बी है, ठीक है भाई। इसके मैंने मान लिया मोल ए है, मोल क्या मान लिया ए है, इसके मोल मान लिया मैंने एन बी है। और अब मैंने आपको पता इसका वॉल्यूम समान तो इसका वॉल्यूम समान, इसका टेम्परेचर टी है तो इसका भी क्या होगा बच्चों, टी होगा, इसका प्रेशर पी है तो इसका प्रेशर क्या होगा बच्चों, पी होगा। सही बात बच्चों आपके। तो इस पे P V equal to N R T समीकरण लगा दो, पी, पी क्या है, पी रहेगा भाई यहाँ, तो P V equal to N, N की जगह क्या आ जाएगा बच्चों, एन ए, आर तो कांस्टेंट है, टी, टी मतलब समान है भाई, ये, ये टी है ना। अब बच्चों इस पर लगा दो, यहाँ पर भी P V equal to N की जगह क्या आ जाएगा, N B, R constant T. समझ बच्चों आप सभी के। ये समीकरण एक मान लो, ये समीकरण क्या मान लो, दो मान लो। समीकरण एक को समीकरण दो से भाग करो, समीकरण एक डिवाइडेड बाई समीकरण दो, ये बराबर वाला पी वी, तो ये बटे वाला पी वी इक्वल टू इधर क्या एन ए, इधर आर टी बटे एन बी आर टी। भाई ये तो कांस्टेंट है तो आर से आर कैंसिल, टी से टी कैंसिल, ये इससे कैंसिल, तो कितना एक बराबर N A upon N B आ गया, कोई दिक्कत तो नहीं। तो एन बी की इधर मल्टीप्लाई कर दूँ भाई, एन बी की इधर मल्टीप्लाई कर एक में तो क्या आ जाएगा N B equal to N A. तो अब क्या आ रहा है, अगर एक गैस तुम्हारे पास दूसरी है और ये भी दूसरी गैस है तो उनके मोल समान आए, लेकिन कब, जब वॉल्यूम समान हो जा, टेम्परेचर और दाब समान हो जाए, टेम्परेचर और दाब समान हो, तो उनके मोलों के गैस, जो दो गैस है उनके मोल क्या आएंगे बच्चों, समान आएंगे। क्लियर हुआ अब आप सभी का, कोई डाउट तो नहीं अब आपको? समझ में यहाँ तक उतारो। ये होगा हाइपोथेसिस बता यार क्या है इसमें, इसमें डर रहे हो अब आप, इस अवोगाद्रो हाइपोथेसिस से डर रहे भाई कि अवोगाद्रो हाइपोथेसिस है ये, ऐसा कुछ नहीं यार, बस तुम जानबूझकर डरते हो, ठीक है। ये था भाई, समझो।
मेरा कहने का मतलब ये है भाई बच्चों, अगर तुम्हारे पास गैस यहाँ पर मान ली मैंने O2 है, यहाँ पर मैंने मान ली CO2 gas है, तो अगर इसके टेम्परेचर वॉल्यूम समान दे दिया, इसका वॉल्यूम समान, टेम्परेचर और दाब समान दे दिया, टेम्परेचर और दाब समान दे दिया, तो इसके मोल O2 gas के CO2 के और O2 gas के मोल क्या होंगे बच्चों, समान होंगे, ये बताया उसने और कुछ नहीं बताया। ठीक है बच्चों, अब आप तो क्लियर हो आपका, आपका कोई डाउट तो नहीं यहाँ तक स्वयं। अगर बच्चों अब यहाँ पर वो आपको स्पेशल कंडीशन दे दे, अगर आपको स्पेशल कंडीशन दे दे, स्पेशल कंडीशन कैसी, आपको बोल दे कि भाई कोई गैस है जिसका आयतन मैंने मान लिया वी है, क्या मान लिया बच्चों मैंने आयतन क्या मान लिया वी है, क्या बता बच्चों आयतन क्या मान लिया वी, भाई मैंने आयतन मान, भाई मैंने मान लिया कोई गैस वी है जिसका आयतन मैंने मान लिया वी है, भाई गैस मान ली मैंने ए है, तो बच्चों अगर इसका टेम्परेचर मैं जीरो डिग्री सेल्सियस ले लिया दो सौ तिहत्तर, पता होगा या तो आपको दो सौ तिहत्तर केल्विन ले लूँ, तो जो इसके नंबर ऑफ मोल होंगे, जो इसके बच्चों नंबर ऑफ मोल होंगे वे कितने होंगे, मतलब भाई वे कितने होंगे या मतलब कितना आयतन ऑक्यूपाइड कर लेगी वो, तो करती है बच्चों 22.4 लीटर, कितना करती है 22.4 लीटर कंडीशन पे। दाब ले लूं बच्चों एक बार, प्रेशर दाब ले लूं एक बार, तो जो इसका आयतन आएगा कितना आएगा 22.4 लीटर आएगा, कितना आएगा बच्चों 22.4। इसलिए हमारा फॉर्मूला बन जाता है स्टैंडर्ड टेम्परेचर एसटीपी पर, एसटीपी स्टैंडर्ड टेम्परेचर और प्रेशर पर, मतलब टेम्परेचर ले लो जीरो डिग्री सेल्सियस या दो सौ तिहत्तर केल्विन, प्रेशर ले लो एक बार, तो आयतन कितना इकट्ठा कर दिया बच्चों इतना, कितना इकट्ठा कर दिया बच्चों इतना एक मोल पर। अगर मैंने मान लिया, अब देखो यहाँ ध्यान दो, P V is equal to कितना होता है बच्चों एन आर टी होता है। अगर मैंने एक मोल गैस ले ली भाई, कितनी ले ली एक मोल गैस, तो एन की जगह क्या रख दूं एक, पी, पी की वैल्यू क्या है कितनी भाई एक, पी की भी एक, वी हमें चाहिए आयतन, एन एक रख दिया मैंने, आर क्या कांस्टेंट हो मतलब सी लिख दिया, इसे कांस्टेंट, कांस्टेंट हो भाई ये तो वैल्यू हो इसकी एट पॉइंट जीरो कुछ हो, और इसका कितना भाई जीरो डिग्री रख दूँ, जीरो डिग्री सेल्सियस रख दूँ या दो सौ तिहत्तर केल्विन रख दूँ, कितना दो सौ तिहत्तर केल्विन। तो बच्चों जब तुम इसकी मल्टीप्लाई, यहाँ कांस्टेंट है एट पॉइंट कुछ आता है, तो जब इसकी मल्टीप्लाई मल्टीप्लाई करते हो तो लीटर में निकल कर आता है बच्चों twenty two point four litre, इतना ऑक्यूपाइड करती है वॉल्यूम एक गैस, अगर स्टैंडर्ड टेम्परेचर और दाब ले लिया जाए तो इतना वॉल्यूम इकट्ठा कर लेती है। सो यहाँ बच्चों आप सभी के कोई डाउट तो नहीं? तो जब इतना वॉल्यूम इकट्ठा कर लिया तो अगर बच्चों मैं मोल निकालूं यहाँ से, क्या निकालूं मोल, तो मोल बराबर आएगा आयतन बटे आ जाएगा बच्चों बाईस पॉइंट चार लीटर, बाईस पॉइंट चार। और तुम्हें आयतन क्या में लेना है, लीटर में लेना है, कितना किसमें किसमें लेना है बच्चों, लीटर में, तो बाईस पॉइंट चार लीटर। तो इससे भी तुम मोल निकाल सकते हो। तुमने देखा होगा एन बराबर होता है वी अपॉन बाईस पॉइंट चार लीटर, ये फॉर्मूला यहाँ से भी तुम बच्चों मोल निकाल सकते हो, ये यहाँ से निकल कर आता है। अब बताओ कोई डाउट तो नहीं अब आपको, ये है बताओ क्वेश्चन। अब इसमें मैं क्वेश्चन करा दूंगा आपको, उतारो यहाँ तक करो भाई, मैं इतना इंक डाल लूँ यार। तू ही तो मेरी दुनिया में आस का एक किनारा है। ठीक है बच्चों, तो इस प्रकार हम क्या निकाल सकते हो, यहाँ से मोल निकाल सकते हैं। क्लियर हुआ? अब आपको कोई डाउट तो नहीं? अब देखो भाई आगे, यह होगा उधर हाइपोथेसिस से बताओ यार क्या है इसमें, कुछ भी नहीं है। अब देखो बच्चों मैंने क्वेश्चन दे दिया, चवालीस point eight litre O two gas है, गैस है तो मोल ज्ञात कीजिए। तो एस टी पी पर मोल ज्ञात कीजिए, मोल ज्ञात कीजिए। क्या पूछ रहा बच्चों आप सभी से? हो मोल पूछ रहा। क्या पूछ रहा बेटा? मोल। तो अभी तो बताया भाई फॉर्मूला, एन बराबर क्या होता है, आयतन बटे बाईस पॉइंट चार लीटर। तो आयतन कितना दिया उसने, बोलो यार, आयतन दिया चवालीस पॉइंट एट लीटर, इसका कितना बाईस पॉइंट फोर लीटर, तो कितना आ जाएगा बच्चों, दो मोल आ जाएंगे। कितना आ जाएंगे, दो मोल। और मोल से पार्टिकल निकाल सकते हो, कितने मोल है, दो मोल, तो दो एन पार्टिकल, पार्टिकल मतलब O two gas, O two gas के अणु, कुछ भी निकाल सकते हो अब आपको, कुछ भी जो भी आपकी मर्जी हो, ओ टू गैस के अणु भाई दो मोल तो दो एन ए परमाणु भी निकाल, दो सौ मल्टीप्लाई चार परमाणु हो जाएंगे, ठीक है, चार एन ए परमाणु। तो इस प्रकार आप कुछ भी निकाल सकते हो। नेक्स्ट क्वेश्चन देखो, उसने बोल दिया आप बच्चों आप सभी को हम्म, कितना लो यार, चवालीस eight zero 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 M L N two gas है, एन टू गैस है S T S T P पर, तो मोल ज्ञात कीजिए, मोल ज्ञात कीजिए। तो बच्चों आप सभी को क्या निकालने हैं, मोल निकालने हैं अब यहाँ से। तो बच्चों अभी आपको बताया मैंने, अगर मोल चाहिए तो भाई ये लीटर में होना चाहिए था, लेकिन क्या में दे रखा बच्चों उसने, एम एल में दे रखा, आयतन दे रखा भाई, एन टू गैस दे रखी इतना आयतन, एम एल मतलब आयतन, तो four eight zero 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 M L बटे कितना बच्चों, बाईस पॉइंट बाईस पॉइंट चार लीटर है। लीटर को ग्राम एम एल में चेंज करने के लिए एक हज़ार से मल्टीप्लाई बच्चों, तो एक हज़ार से तीन जीरो से तीन जीरो गई, सही हमारा बच्चों आप सभी के। और बच्चों जब मैं इसको डिवाइड करूंगा तो कितनी बार कटेगा ये, ये आ जाएगा four four eight divided by two, two point, इससे हटाओ जीरो, तो कितने बार कटेगा, दो बार, तो कितना आ जाएगा बच्चों, बीस मोल आ जाएंगे, कितने आ जाएंगे, बीस मोल। तो इस प्रकार आप क्वेश्चन कर सकते हो, आप कैसा भी क्वेश्चन कहीं से भी उड़ा सकते हो वह, ठीक है। एक दो क्वेश्चन और देख लो, उतारना एक मिनट यार। अब बच्चों कोई सा क्वेश्चन कहीं से भी आ जाओ, आप कहीं से भी उड़ा सकते हो, आपकी तैयारी ऐसी हो चुकी है अब। चलो भाई देखो बच्चों यहाँ ध्यान दो सारे। भाई उसने बोला तुम्हें, हम्म, चलो भाई यहाँ कितना लो भाई, चवा, चलो बाईस ही ले लो यार, बाईस अड़तालीस बाईस zero zero M L N, N two ले, कौन सी गैस लो, एन टू ले भाई, एन टू गैस है, गैस है तो, तो न्यूक्लियॉन की संख्या ज्ञात कीजिए। न्यूक्लियॉन को तो पता होगा भाई, न्यूक्लियॉन क्या होता है, प्रोटॉन न्यूट्रॉन संख्या, न्यूक्लियॉन, न्यूक्लियॉन की संख्या ज्ञात कीजिए, संख्या ज्ञात कीजिए। न्यूक्लियॉन की संख्या ज्ञात करनी है भाई मैं, किसकी बच्चों, न्यूक्लियॉन की। अब तुम ध्यान दो भाई, अब तुम्हें बच्चों क्या दे रखा उसने, सबसे पहले भाई उसने दे रखा एम एल में दे रखा, तो यहाँ से तुम पहले मोल निकाल लो। तो मोल, मोल भाई मोल कैसे निकलेगा, आयतन कितना दिया दो सौ, ये दे दिया भाई इतना एम एल बटे बाईस पॉइंट चार लीटर, लीटर को जाएगा एम एल चेंज कर दिया भाई मैंने, कितना आ जाएगा बच्चों एक जीरो एक जीरो, दो जीरो कैंसिल, तो कितना आ जाएगा बच्चों एन बराबर आ जाएगा दो सौ बटे बाईस पॉइंट चार इंटू दस, पॉइंट लगा उतार ली जीरो, ये भी कैंसिल, तो कितना आ जाएगा बच्चों एक मोल आ जाएगा। कितना आ जाएगा बच्चों एक मोल, एक मोल आ गया अब। और मोल से हम क्या निकाल सके भाई, परमाणु, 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 हाँ एन टू गैस है तो अणु निकाल सके, तो मोल बराबर क्या हो भाई simple N A upon N upon N A, भाई यहाँ से अणु आ जाएंगे, या सिंपल भाई एक मोल तो एक एन ए, दो मोल तो दो एन ए, तो अणु आ जाएंगे। कितने अणु आ जाएंगे भाई, अणु एन टू गैस के अणु कितना आ जाएगा भाई, एक मोल तो एक एन ए, भाई ये मल्टीप्लाई कर दो, यही बात है यार, एक मोल तो एक एन ए, दो मोल तो दो एन ए, तो एक एन ए अणु आ गए। अब बच्चों इतना क्या, इसमें क्या हुआ, न्यूक्लियॉन की संख्या बोली उसने, किसकी संख्या बच्चों, न्यूक्लियॉन की। अब तुम ध्यान दो भाई, एन होता है, एन का क्या कितने के सात प्रोटॉन, सात न्यूट्रॉन, सात इलेक्ट्रॉन होते हैं, लेकिन बच्चों कितने हैं, दो है, लेकिन प्रोटॉन न्यूट्रॉन की संख्या न्यूक्लियॉन होती है तो कितना हो जाएगा चौदह है, लेकिन बच्चों दो है ना तो दो से मल्टीप्लाई कितना, कितना हो जाएगा चौदह दूनी अट्ठाईस न्यूक्लियॉन हो जाएंगे। कितना हो जाएगा बच्चों अट्ठाईस न्यूक्लियॉन। तो उसने न्यूक्लियॉन की संख्या पूछी थी, एन टू में न्यूक्लियॉन, न्यूक्लियॉन की संख्या, भाई कुछ भी पूछ सकता है तुम्हारे से, कहीं से भी रिलेटेड कर सकता है, कहीं से भी रिलेट, तो अट्ठाईस एन आ जाएंगे, इतने न्यूक्लियॉन आ जाएंगे बच्चों। बताओ कोई डाउट है है का अब आपको, कुछ भी रिलेट कर सकता है आपके लिए वो, बस आप पे अच्छे से आना चाहिए पढ़ना। उतारो, कहीं से भी रिलेट कर सकता है वो, कहीं से भी। एक दो और क्वेश्चन देख लूँ भाई। चलो भाई क्वेश्चन दे दिया उसने सिक्सटी सेवन, हाँ क्वेश्चन है भाई बच्चों सड़सठ पॉइंट टू, क्या दे रखा इसने, लीटर ले लो भाई, सड़सठ सड़सठ point two litre C O two gas है, गैस है, तो सी ओ टू गैस का द्रव्यमान ज्ञात कीजिए। भाई कहीं से भी रिलेट कर सकता है, द्रव्यमान ज्ञात कीजिए, डरना नहीं बिल्कुल भी, कुछ भी नहीं डरना भाई। मैं भी दो तीन फॉर्मूला है भाई, एक मोल बराबर द्रव्यमान बटे आयत मोलिकुलर द्रव्यमान बताया, एक यही बता मैंने अभी पार्टिकल अपॉन अवगाद्रो संख्या। दूसरा भी बताया volume upon two twenty two point four litre, लेकिन ये किस पे? एस टी पर। समझ बच्चों? अब देखो ये वाला फॉर्मूला लगा दो भाई, यहाँ मोल निकाल लो यहाँ से, कितना बच्चों? सड़सठ पॉइंट टू लीटर बटे कितना? बाईस पॉइंट चार लीटर, जिससे कैंसिल होगा कितना आ जाएगा? तीन मोल आ जाएंगे। कितना आ जाएंगे? एन टू बराबर तीन मोल। अब बच्चों मुझे क्या चाहिए? मास चाहिए। क्या चाहिए? मास। मास यहाँ से निकलेगा और ये वाला फॉर्मूला लगा दो, एन बराबर डब्ल्यू अपॉन एम ए, ये वाला फॉर्मूला लगा दो। मोल कितने बच्चों? तीन। डब्ल्यू मुझे मास चाहिए भाई, द्रव्यमान। एम ए, एम ए कैसे निकलेगा भाई? सी ओ टू का द्रव्यमान कितना है? वो molar mass, C O two का मोलर मास होता है बच्चों कार्बन सी ओ टू, मतलब इसका होता है बारह, ऑक्सीजन का होता है सोलह, सोलह दूनी बत्तीस, तो कितना आ जाएगा बच्चों? चवालीस हो जाएगा, चवालीस ग्राम। अगर मोल में ले तो मोलर मास ही बहुत बात कर रहा मैं, क्योंकि मोल है ना हमारे पास, तो चवालीस, चवालीस ग्राम आ जाएगा बच्चों। तो चवालीस ग्राम, इस चवालीस की मल्टीप्लिकेशन में करो तो डब्ल्यू बराबर कितना आ जाएगा बच्चों? चार तिया बारह, चार तिया बारह एक तेरह, एक सौ बत्तीस ग्राम वेट आ जाएगा किसका? सी ओ टू का। कुछ भी निकाल सकते हो, कुछ भी, जो भी आपकी मर्जी हो, पार्टी का निकाल लो, जो भी आपकी मर्जी हो वो निकाल दो, बस आप पर रिलेट होना चाहिए, रिलेट। इसमें बच्चों आपने मोल निकाल दिए, पर प्रोटॉन न्यूट्रॉन कुछ भी निकलवा लो, कुछ भी सब निकाल देंगे वो आप, क्योंकि आपकी तैयारी अच्छी है भाई, इस प्रकार निकाल देंगे। उतारो इसको, एक दो और क्वेश्चन देख लो रे मैं, एक क्वेश्चन और देख लो भाई यहाँ पर। Five N A C O two के अणु है तो द्रव्यमान ज्ञात कीजिए, द्रव्यमान ज्ञात कीजिए। तो बच्चों अब आप कहीं से भी क्वेश्चन आ जाए कुछ भी उड़ा उधेड़ सकते हो। मॉलिक्यूल दे दी, मॉलिक्यूल मतलब इस वाला फॉर्मूला लगा, कितने मॉलिक्यूल दिए अब एन फाइव एन ए, तो फाइव एन ए, और अवगाद्रो से डिवाइड करो तो कितना एन ए, तो कितना आ जाएगा? पाँच मोल आ जाएंगे। मुझे चाहिए वेट चाहिए, क्या चाहिए बच्चों? वेट। तो अभी बता दो भाई, एन बराबर डब्ल्यू अपॉन एम ए, तो मोल कितने आ गए? पाँच आ गए। डब्ल्यू चाहिए तुम्हें, अब इसका कितना चवालीस ग्राम आया था, तो चवालीस ग्राम से मल्टीप्लाई कर दो, पाँच चौक बीस, पाँच चौक बीस और दो बाईस, दो सौ बाईस ग्राम वेट आ जाएगा किसका? सी ओ टू गैस का। तो बच्चों वो कुछ भी रिलेट करा सकता है, तो यहाँ तक अब आप अच्छे से कर लेना और अपनी तैयारी बच्चों अच्छे से करते रहो, बच्चों रेगुलर पढ़ते रहो बस, ठीक है। जय हिंद, जय भीम।